Hello everyone, welcome and welcome back to my channel Mercy Singh. तो आज मैं आप सभी को दिखाऊंगी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का Shopping चैलेंज। तो बहुत दिनों बाद मैं fancy Bazar गई थी, तो मैंने Shopping चैलेंज किया था fancy Bazar में। फाइव हंड्रेड रुपीज़ ही था मेरे पास और ज़्यादा नहीं थे। और मैंने आ, क्या क्या Shopping किया और सब कुछ मैं दिखाऊंगी। अंडर फाइव हंड्रेड आप लोग क्या ख़रीद सकते हैं, चीपेस्ट मतलब सबसे कम से कम क्या ख़रीद सकते हैं fancy Bazar में। बहुत लोग क्वेश्चन करते हैं जब मैं वीडियोस बनाती हूँ कि ये बीस रुपये, तीस रुपये, पचास रुपये में कुछ नहीं मिलता जो आप लोग लिखते हो, स्टार्टिंग फ्रॉम फिफ्टी रुपीज़ ये सब लिखते हो। तो मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कहाँ से मैंने लिया है और आप लोग खुद जाकर भी ख़रीद सकते हो उधर। और आज का वेदर देखो गाइस, बहुत ही सुंदर है, पर धूप ज़्यादा होने के कारण ना ये यहाँ पे मतलब जितना सड़क जाम होता था ना, ट्रैफिक जाम होता था, आज मतलब उतना नहीं है। और ऊपर से धूप होने के कारण लोग भी बाहर ज़्यादा नहीं है। और जब मैं fancy पहुंच गई फाइनली, आप लोग देख सकते हो बहुत ही सुंदर सुंदर सामान, मतलब कान के झुमके से लेकर आपको necklace, bracelet, neck neck piece और ड्रेसेस, कुछ भी जो चाहिए आपको सारा कुछ अफोर्डेबल प्राइसेस में मिल जाते हैं fancy Bazar में, जो आपको रेगुलर market में नहीं मिलता है और कुछ रेगुलर शॉप्स में नहीं मिलते आपके घर के आसपास दुकान में। तो आप अगर गलती से मस्जिद गली के अंदर चले गए तो आपको ये मैंने कुछ फ़ोटोज़ मैंने स्पीड में डाल दिए हैं, आप लोग देख सकते हो। Boots collection, shoe collection, Crocs वगैरह। और अगर आप बाहर निकलते हो तो सामने आप फुटपाथ में देखोगे कि ज़ारा, एच एन एम के बहुत सारे टॉप्स, ट्यूब्स आप लोग देख सकते हो जो हंड्रेड टू हंड्रेड में सेल करते हैं। और अगर आपको बहुत सुंदर सुंदर जो लहंगे के साथ, कुर्तास के साथ, आप सलवार के साथ मैच करके आप किसी भी तरीके का एक मतलब दुपट्टा वगैरह ले सकते हो, हंड्रेड रुपीज़ से स्टार्टिंग है। और यहाँ पे ड्रेसेस भी देख लो आप, बहुत ही बेहतरीन टॉप्स वगैरह आए हैं, कलेक्शन है ये सब उनका, तो आप लोग खुद भी जाकर ख़रीद सकते हो। ये सब कुछ market के अंदर है, ठीक है, शॉप के अंदर है। पर अब मैं दिखाऊंगी शॉप के बाहर जो फुटपाथ से मैंने कुछ ख़रीदे हैं वो सब के बारे में। और फाइनली मेरा आज का जो चैलेंज था फाइव हंड्रेड रुपीज़ के अंदर आउटफिट्स वगैरह ख़रीदने का, या फिर कोई भी सामान मैं कैसे कितने प्राइसेस में ख़रीदूँ, कितने आइटम्स ख़रीदे हैं, वो सब कुछ मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ आप लोगों को दिखाने के लिए, प्लस मैं बहुत टायर्ड भी हूँ, तो इसलिए मैं अभी घर जा रही हूँ।
One hour later.
और जो मैंने सब कुछ ख़रीदा है आप लोग खुद शौक हो जाओगे, इतने सुंदर सुंदर मैंने आउटफिट्स लिए हैं उधर से।
अंडर फाइव हंड्रेड में नहीं बताऊंगी, अंडर हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ के अंदर आप लोग इतने अच्छे अच्छे मतलब आउटफिट्स ले सकते हो, ठीक है। और कुछ जो मैं बताना चाहती हूँ, क्लियर कर देना चाहती हूँ कि ये सब कुछ ब्रांड न्यू एक शॉप से मैंने नहीं ख़रीदा है। ये market के जो स्ट्रीट शॉप होता है ना, मतलब क्या बोलते हैं उसको, जो सड़क के पास जो बैठते हैं ना लोग और चिल्लाते रहते हैं, सौ रुपये के, एक सौ रुपये के, डेढ़ सौ रुपये के, दो सौ रुपये के, तो वो सारे शॉप से मैंने ख़रीदे हैं। पहले मैं क्लियर कर देती हूँ, बाद में मत बताना कि ये शॉप में तो ये वाला ड्रेस नहीं मिला मुझे इतने कम प्राइसेस में। तो सब मैंने बाहर से ख़रीदा है, शॉप के अंदर से नहीं ख़रीदा है, ठीक है। ये मैं क्लियर कर देती हूँ। और वहाँ पे आप लोग ज़ारा टॉप और एच एन एम के भी फर्स्ट कॉपीज़ वगैरह दिखते हैं उधर, मतलब लाते पता नहीं कहाँ से वो लोग, और सौ दो सौ रुपये में वो लोग सेल करते रहते हैं। उधर से भी आप लोग ले सकते हो। पर मैंने जो ख़रीदा है ना वो सब कुछ फुटपाथ से ही ख़रीदा है, जो नीचे बैठे होते हैं ना लोग उधर से। तो उधर भी, भी मैंने बार्गेनिंग किया। आप लोग सोच सकते हो कि मैं मतलब इतना कम प्राइस में सामान मिल रहा है, उसमें भी मैंने बार्गेनिंग किया और सच में मुझे मिल भी गया। आ, कहीं पे मुझे ना ऐसे कॉलर कॉलर में मैंने आ, कहीं पे बटन नहीं था मेरे एक ड्रेसेस में, तो मैंने उस ड्रेस के वजह से मैंने और टेन रुपीज़ उनसे कम करवाया। फिर हंड्रेड रुपीज़ का सामान मैंने नाइन्टीज़ में लिया। फिर कहीं पे मैंने थर्टी रुपीज़ के जो कप, ये सोचो पहले थर्टी रुपीज़ में भी कुछ मिलता है और फिफ्टी रुपीज़ में भी कुछ मिलता है उधर, मतलब fancy में। लोग मतलब बिलीव नहीं करते कि मेरे वीडियोस में मैं ऐसे ही बोल देती हूँ। आपको मैं प्रूफ दिखाऊंगी कहाँ से मैंने लिया है। और फिफ्टी रुपीज़ के कपड़े को भी मैंने बार्गेनिंग करके ट्वेंटी रुपीज़ में लाया है।
Oh my God!
और जो पहला आउटफिट मैंने लिया है स्ट्रीट Shopping करते टाइम, तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा। क्वालिटी मैं अच्छे से दिखा दूंगी थोड़ी देर बाद स्क्रीन पर। तो पहले देख लीजिए, इसके दो पॉकेट्स है और इनका मिड लेंथ है और कॉलर भी है, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो घर में पहनने के लिए, कभी-कभार बाहर market में जाने के लिए भी बहुत अच्छा है मेरे लिए। तो बस हंड्रेड रुपीज़ में मैंने ये ले लिया क्योंकि मुझे बहुत ही अच्छा लगा। फ्लोरल प्रिंट भी है, तो मुझे फ्लोरल प्रिंट बहुत अच्छे लगते हैं। और यहाँ आप देख सकते हो एक यूनिक चीज़ है, बैक साइड के कपड़े से फ्रंट साइड के कपड़े में एक इंच ज़्यादा कपड़ा दिया गया है और स्प्लिट भी करा हुआ है साइड साइड में, ठीक है। और ऊपर से अगर देखा जाए तो ये कपड़ा हंड्रेड रुपीज़ से बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल में मुझे मिला है। हंड्रेड रुपीज़ में ऐसा कुछ मिलेगा मैंने सोचा तो नहीं था। तो आप आप लोग सोच सकते हो इसका फैब्रिक ठीक ठाक है, ड्रेस भी फ्लोरल है, मिड लेंथ का एक फ़्रॉक है, तो मुझे बहुत अच्छा लगा, तो मैंने इसको बाय कर लिया हंड्रेड रुपीज़ में। और अब मैं जो दिखा रही हूँ ये है और एक फ़्रॉक, मैक्सी टाइप फ़्रॉक है, मिड लेंथ का।
और आप लोग देख सकते हो ये कॉटन का कपड़ा है, ठीक है। देखने में ज़्यादा नहीं पता चल सकता है, पर आप बाहर से ऊपर ऊपर से एक अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये एक फैब्रिक कॉटन का है, ठीक है। और एक चीज़ मैंने नोटिस नहीं किया था ख़रीदने के टाइम कि ये जो कपड़ा है ना, मैं हाथ लगा के दिखा रही हूँ, देखो। जब मैं बाहर से देख रही हूँ मेरा हाथ दिखाई देता है, ट्रांसपेरेंट है ये कपड़ा, तो आपको नीचे एक अलग से सूट पहनने मतलब कपड़े पहनने होंगे, तब जाकर आपको इसको अच्छे से फ्लॉन्ट कर पाओगे वीडियोस फ़ोटोज़ में, ठीक है। नहीं तो ख़राब दिखेगा थोड़ा सा। और मुझे कलर कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है क्योंकि वाइट में आपका लाइनिंग वगैरह किया हुआ है, ये मैक्सी टाइप ड्रेस है और मिड लेंथ का है, साथ में पॉकेट भी दिया गया है फ़ोन वगैरह ट्रॉफीज मतलब चॉकलेट्स वगैरह रखने के लिए। और नीचे का आप देखो इतना जिग जैग क्रॉसिंग करके दिया गया है ना नीचे का जो, वो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो और एक बात मैं तब नहीं बता पाई थी आप लोगों को कि जब मैं कॉटन कॉलेज में थी तब तो उधर से बहुत पास होता था ना fancy Bazar, तो मैं तभी मतलब दो बार तो महीने में एक दो बार तो मैं जाती थी मतलब fancy Bazar में। पर ऐसे thrifted clothes मतलब ऐसे बाय करना सबके सामने market में तो मुझे बहुत शर्म आती थी। तो पर अब मैं जब देखती हूँ कि इन्फ्लुएंसर्स लोग जो वेस्टर्न इन्फ्लुएंसर्स हो या फिर इंडियन ही हो, तो सब लोग Instagram में भी मैं देखती हूँ कि सब लोग ऐसे thrifted क्लोथ को बाय करके फिर अपने हिसाब से स्टाइल भी करते हैं, पिंटरेस्ट से भी मतलब इंस्पायर होके कुछ आउटफिट्स क्रिएट कर लेते हैं अपने से। तो मैंने सोचा कि मैं भी ख़रीदूँगी क्योंकि मैं अकेली गई थी ना, तो मेरे पास ऐसे वीडियो कोई कर देने के लिए नहीं था। जब मैं खुद कपड़े ऐसे ढूंढ रही थी उधर से, पहले बता देती हूँ कि आजकल मैं नहीं शर्माती हूँ, ऐसे market में अकेले चले जाती हूँ। तो मुझे ये बात बहुत अच्छी लगती है कि यूट्यूब की वजह से मैं बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो गई हूँ आजकल कि मैं अकेले ऐसे शॉप में जाती हूँ, खुद से कपड़े मतलब ढूंढती हूँ, बाय करती हूँ। पहले मतलब मुझे अकेले जाना भी नहीं मतलब अच्छा नहीं लगता था, अभी मुझे अकेले जाने में मतलब कोई प्रॉब्लम ही नहीं होती। पर मैं वीडियोस नहीं बना पाती हूँ अकेले जाने से, कोई एक दोस्त होता तो मेरे को हेल्प करता ना, तो मैं अच्छे से वीडियो भी बना पाती। वो एक डिसएडवांटेज हो गया दोस्त लोग जो नहीं जाने से। हाँ, पर अकेले जाना भी ये मतलब मेरे लिए एक नई बात है। सीख मैंने ये सीखा है कि अकेले भी घूम सकते, अकेले घूमने में भी कोई मतलब ऐसा ख़राब नहीं लगता है, दोस्त होने से ही अच्छा लगे ऐसा नहीं। कभी कभार तो मैं अकेले भी जाऊंगी, ऐसे मैंने सोच लिया है। नेक्स्ट टाइम जाने से मैंने कैमरा सिर्फ मुझे मतलब थोड़ा शाई हूँ पब्लिक प्लेस पे ऐसे कैमरा ऐसे उठा के वीडियो वगैरह बनाने में मुझे थोड़ा शर्म आती है, पर मैं सीख रही हूँ। तो मैं बहुत जल्द आप लोगों के लिए वीडियोस भी लाऊंगी ऐसे पब्लिक प्लेस में, जैसे market प्लेस हो गया हो या फिर कोई भी पार्क वगैरह हो, तो मैं वहाँ से आप लोगों को वीडियोस बना के vlog बना के दे दूँगी। नेक्स्ट वीडियो आप लोग देख पाओगे।
और मैं कोशिश कर रही हूँ vlog को इम्प्रूव करने के लिए। तो और मैं सोच रही थी कि बाकी जो ड्रेसेस मैंने लाए हैं वो सारा कुछ भी आप लोगों को वन बाय वन में वीडियो में ना ऐसे हैंगर में लगा के फिर आप लोगों को मैं पहले ठीक कर लेती हूँ मेरा कमरा, फिर उसके बाद मैं हैंगर में लगा के फिर आप लोगों को दिखाऊंगी, ठीक है। और उसके बाद सारा कपड़े का डिटेल्स भी मैं ऊपर स्क्रीन पे लिख दूँगी कि ये इतने प्राइस का है, कहाँ से है, वो मैं मतलब फुटेज डाल दूँगी, ठीक है। और और मैं बताने वाली थी।
और नेक्स्ट मैंने ये शर्ट लिया है, दो शर्ट लिया एक्चुअली। तो पहला ये शर्ट मैं ऐसे स्टाइल करूँगी, तो मेरा ये थॉट है कि ऐसे मैं स्टाइल करने वाली हूँ। तो आप लोग देख सकते हो दो यहाँ पे रीज़न है क्यों मुझे ये फिफ्टी रुपीज़ का शर्ट मुझे ट्वेंटी रुपीज़ में मिला। तो यहाँ पे दो स्पॉट है, एक बटन के पास, हाथ के बटन के पास और एक चेस्ट के बटन के पास है, ठीक है। तो मैं आपको दिखा रही हूँ, फैब्रिक तो बहुत अच्छा है पर दो स्पॉट के वजह से मैंने इनको बोला कि, और भैया कन्विंस भी हो गए, पता है फिफ्टी रुपीज़ का जो ये शर्ट है मुझे ट्वेंटी रुपीज़ में दे दिए। और बहुत ज़्यादा आइटम्स होता है ना तो वहाँ से आपको ढूंढना पड़ता है कौन सा क्या चाहिए आपको। पर मेरा अभी ये ख़राब दिख रहा है वीडियो में, जब मैं इसको आयरन करके पहनूंगी ना तो बहुत सुंदर लगेगा। ये देखो बटन के सामने एक स्पॉट है, तो इस स्पॉट के वजह से बस मुझे कम प्राइसेस में मिल गया। तो ये एज ए फॉर्मल भी मतलब इसको स्टाइल कर पाऊँगी और साथ में विंटर के लिए ये एक मैंने लिया है, तो मुझे अच्छा लगा, इसका कलर कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगा, तो ये इसको भी मैं स्टाइल करने वाली हूँ। तो समर तो चला गया, अभी मुझे विंटर के लिए इसको स्टाइल करना है, तो मैं रख दूँगी इसको। और इसको मुझे मिला थर्टी रुपीज़ में। तो सेम शॉप से मैंने दो शर्ट लिए थे और उसके पास वाले शॉप से आप लोग देख पाओगे, मैंने ऑलरेडी वीडियो डाल दिया है fancy Bazar का जब मैं Shopping कर रही थी। फुटपाथ के शॉप से मैंने ये वाला ड्रेस उठाया देखो, और इसका कॉस्ट मुझे पड़ा है सिर्फ और सिर्फ नाइन्टी रुपीज़। हंड्रेड हंड्रेड चीख रहे थे, तो मैंने भैया को बोला भैया मैंने ऑलरेडी इतना सामान ख़रीदा आपके शॉप से, दो तीन चार ख़रीद ही लिया है, तो आप प्लीज़ मुझे थोड़ा डिस्काउंट दीजिए। तो उन्होंने मुझे ट्वेंटी रुपीज़ डिस्काउंट दिया, टेन रुपीज़ ये फ़्रॉक में और टेन रुपीज़ जो पहले मैंने फ़्रॉक दिखाया था उसमें, ठीक है। तो ये वाला ग्रीन ड्रेस मुझे अच्छा लगा क्योंकि इसका जो डिज़ाइन है ना बहुत ही ज़्यादा मुझे जो न्यू मी एशिया है ना उसका थोड़ा सा आउटफिट जैसा लगा, तो मुझे इसका डिज़ाइन बहुत पसंद आया। और यहाँ पे बॉडीकॉन भी पूरा फिट आता है, मतलब बॉडीकॉन ड्रेस जैसा है। और इसके अंदर भी एक वाइट कलर का आपको लाइनिंग जैसा कुछ मिलता है ना, तो इसके वजह से ये ट्रांसपेरेंट भी नहीं है। और जब मैं पहन के देखी थी इसको तो मुझे बहुत अच्छा लगा, अच्छे से फिट भी हो गया मेरे से और फिटिंग्स भी अच्छे आए मतलब। और उसके बाद जब मैंने ये देखा जो मुझे नाइन्टी रुपीज़ में मिला था, पर मैंने भूल कर दिया कि मैंने ट्रांसपेरेंसी नहीं देखा था इसका, तब अगर देखा होता तो कुछ इसके साथ भी मैं पेयर अप करने के लिए कुछ लेके आ सकती थी।
हाँ।
और ये मैंने लास्ट ख़रीदा है एक कार्गो काइंड ऑफ जंपसूट। तो आप लोग देख सकते हो बहुत ही स्टाइलिश है, थोड़ा सा यूनिक है क्योंकि बाकी जैसे मेरे पास जंपसूट है वो उससे बहुत अलग है। इसमें लूज़ कर सकते हैं कमर या फिर पैर में भी देखो, और साइड साइड में दो पॉकेट्स भी है जैसे कार्गो पैंट्स में होते हैं। और ये थोड़ा आयरन करने से अच्छा दिखेगा, तो मैं कुछ स्टाइल वगैरह कर पाऊँगी इसको। हाँ, मैं थोड़ा सा बता देती हूँ कि इसका प्राइस था हंड्रेड रुपीज़। सेम वही स्टोर से लिया है जहाँ से मैंने फ़्रॉक वगैरह ढूंढ के लिया था। तो आज हमने हंड्रेड रुपीज़ का जंपसूट, हंड्रेड रुपीज़ का फ़्रॉक, नाइन्टी रुपीज़ का फ़्रॉक दोनों ख़रीदा, दोनों ही नाइन्टी रुपीज़। और उसके बाद एक शर्ट ट्वेंटी और एक शर्ट थर्टी रुपीज़। तो टोटल मिला के मेरा हो गया four hundred and thirty rupees. तो आप लोग देख सकते हो मेरे फाइव हंड्रेड के अंदर मैंने Shopping करके दिखा दिया आप लोगों को, और बहुत ही कम प्राइजेस में आप लोग भी जाके Shopping कर सकते हो fancy Bazar में।
अगर अगर आज का वीडियो अच्छा लगा है तो please like share and subscribe करना मत भूलना और मेरे चैनल को ग्रो होने में मदद करो। Until then stay safe, stay healthy, stay tuned for next video. Bye bye.